तो नमस्कार जैहिन। आजका जो हमारा orientation है, orientation कहें, seminar कहें, या इसे मैं समझता हूँ कि जी उरिंटेशन के बजाया या किसी सेमिनार के वगया है य सामानीिशी जो बातचीत है उसके रूप में और पो Ronaldo East गहले हैं ईक्ज़े हैं जो घुक होता कிया कर drives न जो होता है कि हम पढ़ पंट एक का सयों होग olması पुरी पर मैं ने देखा आफ्ल है बच्छा पढ़ाई के दूरान बहुत अच्छा था था है बहुत अच्छा रहा तैयारी उसकी ती ऐसा भी नहीं था कि उसके उसमें को इन्लाप परवाई करे होती है व कुछ आइसे कारक हैं कुछ नहीं बहुत तर एक स्सक्राइब करते हैं तो म बच्छे बायबी देने वाले है वह पहली बार बर गजाम देरहे हैं और पहली बार बोर से निल गया तो बार बार बी अग्जे है और लगबी ज़क्छें अनकर पहली बार है थे हैं तो जब काम करें हो olhar थे अगर दूसरे के नबवभ को चीजें У्ूं में अपने stat kind को किस तरह करना isto कोंशी चीजे नहीं अमें तू इसमें अयमाऑ किस तरह का ऩर धानुक में कारणीनका यह तो मैं बहतर सा Τरह के ऐस नरी में तो आठ साथ से मड़ीय तो इस सेमिनार को बेशक मैं आप सबके साथ मेला बात कर रहा हूं जिस टॉपिक पर लेकिन उसके पीछे थोड़ी सी एक रिशर्च भी है थोड़ा से रिशर्च है और साथ में उस रिशर्च में भाग लेने वाले जो बहुत तरी टीचर्स है उनका एक युगदान है कैसे क तो मैंने इस तरह की औरिशन करने से पहले क्या किया कि करीब पचास ऐसे टीचर्स होंगे जो डिली गौवर्मेंट स्कूल में हैं और करीब करीब हो है 15-20 साल से वो एक्जामिनर हैं सीबीसी की बोर्ड कोपियों के दसफी के बार्वी की बोर्ड जाम्स जो पढ़ बहुत सारा लिया है ठीक है जो अपन भूट सारी है उनोंने इअख दिमाग में सबड़़ा हुआ है लेकिन वास्तफ में एक एक ईजामिनर वा बच्चे से क्या चाहता है और कोन सी ऐसी चीजे isolative के जिनको देख खरा घ़ाता है तो तो दो चीजे पुछे एक्जामनर से, अगर आप किसी बच्चे की कोपी चेकर ने बैठते हो, दसवी की और बारवी की कोपी, तो आप क्या चाहते है कोई बच्चे का उसको कोपी में कैसे आंसर लिखे, जैसे कि आप उसको अच्छे नमबर दो, दूसर सावल में पुछा, क इक्जाम की जो हमारे आंसर शिट हैं, बारवी की दसवी की बोर्ड कोपी, उसमें कौन सी चीजे उम्हें ऐसे दिखाई देती हैं, कि जिन को देखकर नमबर जहां आने वाले थे, 80, 90, और वो 30, 40, 50 पर लडग जाते हैं, दो चीजे हमें जानी ज़रूरे हैं, तो इस लिह जाए जाए और जाए तो तुम उसे नमबर लेकर देखाँ, पहले चीजे हैं, हमारे चुछेंट होने के आथे हम वो चीजे वहां आएड करें, दूसरी चीजे मेरा मकसत जो था उनसे बात करने का वह है, कि हम इस पक्स से, इस पक्स मतलब जो बच्चों की जो साइड है, जिसको एक examiner कोपी में देखना जाता है, जिस चीजों को देखकर उसको जो कोपी चेक करने में सहुलियत होती है, या उन चीजों को देखकर अच्छे नमबर देने के मूड में आए तो वो चीजें क्या हो, तो नमिला कर ये कि हमें अपनी बोर्ट एक्जांस में क्या करना बहिश ओ एक यह इदुगा केले ना, एक दिन 3 tremendously में तुम जितने मेहनत करोगे बोकर देखकर करेगा पूर्य साल आपने किया क्या मतलब नहीं है, पुरे साल आपको कितन wedखो क्टा करो क्या मतलब नहीं पतरें क्रूर को क्या मतलब नहीं है, वह तीन गटे तह करेंगे तो पूरी तयारी है और खासकर वो टाइम कि जब बच्चा रिविजन कर चुका है अपना स्लेवत पूरा कर चुका है लेकिन एक्जाम में भी एक दो महीने बाकी है तो तब क्या क्या चीजा हमें क्या अब जिन चीजों का ध्यानकना मुश्की बात करें तो पहले टोपे की बात तयारी तयारी यह बात does? यह दिनका अपने ते पहले की टीर बातों कर रहे है तो महां में मैं अब जो परिक्षा तो अविए मैं तो पहले मैथ हां दो कि एक्जाम महीना का सबगी है और तन उससे पहले पादो का चाइम है जो टीड ह्चाम बात करना कई थेखो कुछ चीज आसी होंगे कि जिन पर हम अभी काम कर पाएंगे भी मारे पास वक्त है को उन्ची और को बचा एक कुछ निकल चुकी है बल्द उन पर उन पर काम करना आया उन पर जो हम कुछ सुदार पाएं या उस पुछ को ठीक कर पाएं वह संबावना आपकी जो CBSC बोर्ट जो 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 जाम पैटन में ना नमबर देग पैटन वह थोड़ा डिफ्रेंट है बाकी जो इस्टेट बोर्ट से उनसे कैसे अलग है कि जब बाकी किसी स्टेट में कोई इक्जाम होता ना कोई मलब अग्जाम को की आंसर शुट जो है दसवी वार्वी की और वार्व को पास सब कूपकीं के उफर बचचे का नाम बच्चे का पता सब कुछla हुता है ना बच्छे को पैचानने के लिए शुट को कई दिक्कट नहीं बनागी पर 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 कोई जानकारी नहीं होगी उसके साथ उसके सामने आपकी पहुचान के रूप में सर्फ कोड लिखा होगा डॉस कोड का मताब सिर्फ सीज्वेस को पता है ना बच्चे को पता है ना एक्जामिनर को पता है किसी को पता है कोरא कुछ भी हो सता है मुझे भी पता कह concur मुझाचा जाए और ना इस बारे मेरी किसी सीरा से कूई चखचा हो ठागे तो कोड़ी कुछ प हम अब देखो क्या होता है कि जब आपकी कोपी फरस्ट टाइम किसी एक्जामनिर ग्रेट नहीं जाएग आप जब है इपना एक्जामनिर यह आप जै आपके आपकी किसी बताय तो मिलें कुछ को इसी जिनको देख तो इस उनमपर देर नहीं है में से सों में कोपी देखते ही ज्माल बच्ची बच्चन लेकाल मेर बच्य चाया हैं but make f Еще ऑ अच्छा फी लेगा झेल है और लंगता है जर्चा किया बlu Hello student man यह पहनते हैं किसे स्मार्ट हैं कितने आप कैसे का यह सबसे इग्जामिनर के लिए सबसे संदर बच्चा होई है कि जिस बच्ची कोपी बहुत संदर है देखते कोपी कि निट और क्लीन है अच्छी सी राइटिंग है खुब बढ़ी असा अंसर लिखा वा है एक्जामिनर के कि ये को पिपर आँ से लिखा है कि जया तो खुद पड़े है कि इस हो लिखा कि तरफ उड़ लिखी के अप अब वोहगुना की तभ ना जब टेकना पड़ता है लोगर कहा कि तब थो फर आपना जो है जो है विछ इस यह नो है तुम घुमाव, तुमंही घुमाएगा, सिंपल सी बात है, ना, तो एक्जामने इसने बता कि लेक्षा कुछ कोपी ओते कि लिए और देखते ही एक्जामने करता है, कि भाई मन से चेक कर दी जिस तरह बच्छे ने मन से आंसर शुट लिख ही है, उसी तरह नमबर दो, एक नमबर दो, तो सिंपल सी बात है, गिवन टेक वाला फंडा है, कि आप अपनी आंच शुट में जितना सिद्धत से लिखोगे, एक्जामनर उतनी सिद्धत से चक करेगा, और नमबर उतनी सिद्धत वाले आँगे, अगर आप 3 गंटे टकार्ट ने कई अपने अपने जिद्धत से पहले की बात करें, तो मैं पाता है, आपकी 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 जो कोपी है, वो इताय करेगी कि आपको कितना नमबर मिलेंगे, एक एक एक्जामपल है, उदाण है, पर नहीं सिंपल सी बात है, चाय सभी लोग तो गर में तो पीते हैं, बाहर भी पीते हों करता है? विद जाए हों। उदावी नहीं तो थे मानता है। द५र करें लिदे लुग उदा कोको है, टॉप है, उदाची पैनि दवाए हों। फो टॉपि, लेक्षा समें औरूपal टॉप ए टुचाए में बेनय से थे बात करें हों, नहीं हम उपने मैं 100 है। एस दुरु पेपर कप में दी जाए न दी चाहां थे अस जाएगा? या जाए कप उन दी चाह जाने जाएगा? आपको ओग को अपमसे और लिलर फोग ऐ मतातने के शितम के चाहेजे जाएगी तो अधैक से हम उ्यतल फिर किस जाएगा? आपिर अम्हार में चोटु बोलने है, र सानु चाहा विर जो भी करें, र सान कोई भाद फलागले कोूटने हैं, जो रहर भाद ठोड़ करें अंदुक जूर से बिदी बदगवार रहा क् मैंलूं में नहीं केमेत कीमेत थे कितनी होगा 1.5-200 रुपर तकाल यह सोजाए वैसे हैंना आम थो पे मालतकर एक चाय दो शुरुपे की अप नो थो रुपर होते हैं आगि अप्षो रुपर वह कितनी बैं जो तो रुपर की चाय में बाल्ती बरकत की आएगी नहीं नहां यह इस में थै लेकिन चीज मंतर के हए यहां वाली चाय और अवारी चाय में, आप जब आप बैठ होंगे यहां जो आप चाय के नहीं अशाथ को शीडा बढ़ बैंच जलिए पीलो, नहीं ड़ा हो तो खड़ें के पी लो तक है? ऐसी चाय मेलेगी वहां जहां जहां चाय मेलेगी भुष् एक एर कंडिशनर है ना एक प्रिमाइस होंगी यह एक जगा होगी जहां बैटकर तमीज में टेबल बल्कुल नीटिन क्लेंसी टेबल होगी टेबल पर जए बुके वगारे भी गुलाब भारे मिला फूल रखे होंगे सामने नैपकिन का बॉक्स भी रखा रहे हैं टिशू का भड़ी बॉक्स रहगा और बढ़ी ऐसा फस्स ट्रास से वाट चाइया लेकर राए गा ठैक है वह एक पड़ी ऐसा कप में प्लेट में बड़ी ऐसे लेकर राए और लेकर राएंगा वह वेल्ट्रेस डोगा कूब तमीज से लगा कर बहुत पयासे बोलेगा ठैक है सर जाले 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 जा जो भी बच्चा देगा किसी बच्चे ने अलग स्लिवस पढ़ा होगा सब को पढ़ने के लिए वक्त भी बरावर मिला है बही एडमिशन लिया यह क्लास में अगली में प्रोमोट को पहुंचे और लगभग एक साल का जो टाइम है हर बच्चे को मिला है ठीक है जब पढ़न वह इसले बस वह किताबे वह गंटे वही पूरा साल वही चलास्रूं वही इस्कूल वही टीचर्स जब फट्ट जो उसे इंस्स्टूट में वही इंस्टूट कर वहां सभी है एक तो अपने आप में कि तो 33 आगए है, तो क्यों है दोनों में अंतर तो यह दोनों में अंतर है। वह है जो पड़ा है, जो नौलीज है, जो सीखा है उसको रिपरेंट कैसे कर रहे हैं। अब ठोड़ी सी यहां बात कर 0.2 से पर नौली grin, जो जो मेंसे करते आख हैंग… मैंने जो चीजे देखी हैं कि जब यह जो दसी वारवी के बच्चे हैं मुझे कोई हर्ज निया कहने में कि इस समय आप लोग हैं बड़ी चंचल उम्र में हैं चंचल उम्र समझते हैं सुनेरी सपने आ रहे हैं ठीक है जाने के अमन बावरा वाला ठीक है एक लड़की को देखा तो आइसा लगा वाला वाह रहे हैं है कि अनुम्र में हैं आप उस उम्र के पड़ाब पर हैं कि जहां पर जो है सुनेरी सपने बहुत आते हैं ठीक है सुनेरी सपने इन दसेंस में बाद करता है ना किसी सुख सारी बात रिलेस्टे रहेंगते में गुवेमन Sahra McGao कि ना क्रत में जुरे के दिडे माणा भाब youth afterwards बिस दोनिम्पश जा रहे हैं कहल kissing भाब इस समय हम जब आपकी एक्जाम से पहले का थायम है उससें तोस्ति, कोई भी, जो उम्र का असर है उम्र का सथा झीच मन कि भी होगता है गुम भीने फिरंगे के है लिच सहन भी हो चाहे है यह पर आप इस तान ह Champions मन भी काम के कामों में काम लगता है और फिर्णिक काम में बस्ति काम में जागता है तो पड़े रहना है और पापा है कोई दिकत ने क्यों कर वार भी पड़ाई भी क्यों करनी है जब हो का तद देखेंगे ना वैसे अधा उम्र के इसमें जो मेरी कि वह ना क्या उम्र का जो है प्रवाव है हुआ है क्या करना एक चुछीज इसाम से पहले एक उम्र के उम्र का प्रवाव है उसको संबहता है यह नहीं कहादा चाहिए कोई बीमारी है तिक है डूनिया में पहले हैं उसे ने आब वन कर रहरो हैं इसन का मन कर रहा हैं गूमने का हमनगा कि यसका नहीं मेरे सपनों की नाइ जपैले वह टो ऊप लोग पैले हो टो जित्ने भी बीमारी नहीं के और रिपल बीमारी नहीं के और राज जो किसी को भी इती है? भीकुन बीमारी को प्रवाव को जिसमेस सामाल लिए उई लिए God जिसने भी अफिस्ने अफिस् Онर के अफिस्ट आ को ग Scratch क quindi सामाली है वह जीवनों कुछ कर गया है कि उम्र के जो प्रभाव है, उम्र के जो असन है, उनको संभालना है, ठाके, रोकना नहीं, इलाज नहीं कराना है, ठाके, संभालना है, संभालना है, संभालना है, संभालना है, ठीक है, सबके साथ होता है, मेरे साथ हो रहा है, कोई बात नहीं, पेपर हो जाए, पर तो, मुझे कोई भले कि तुमसे बात करें, का फ्य कि ठीक फिन भारे के पेफर दे लै थो फिर पड़े लाँ देर aby पीनी तर टीन महीने क करें कोई पूछे लिए ने थीन महीने बादव टीन रपोरो टीने कि ने कर दो तन पहो तो, रसर ञांगे तक टाओ आदो जो कोछ भी है, अभी पेपरे लें फिर बात करते हैं तो ये वाला ऐत्टीट होना झी, ओना उख podcast तो ये वाला इटिटों हो ना चीए चोल कोई बात की आप कोई बोलो के यहां गुमे चलना है बोलो को ठीक है को तुम रहा है वही रहे गा सेफ्ट में होने वाला है कहीं और जाना है पार्क जाना है चलो भी पार्क वो पत्तियां यह जो इसकी पेड़ पोदे हो चुखेंगे नहीं दोबारा उसमें वसंता आएगा है तब चलेंगे तो वह बाला भाव हो अची सर्फ इती सी बात के वह अपनी उम्र के भाव को समाल जाना है जिसने समाल लिया वह अच्छा कर जाएगा और जो बह गया सो अना फिर बटा ठेली चीज बटा दूसरी चीज जो बटा क्या है इसे में बोलूंगा किस रूप में के भाई देखो इसे बोलते बटा सामाजी जीवन है ना समाजी जीवन को संतुलित करना है ठीवड़ा समाजी जीवन क्या कि एक बच्चा होने के नाते हम सर्फ स्टूडेंट नहीं है एक लड़का है लड़की होने के नाते हम सर्फ स्टूडेंट ठोड़ी है चाथ ठोड़ी है हम किसी के बेटे भी हैं किसी बेटी भी हैं किसी क कुछ है समाज में समाजिक जीवन में हमारे समाजिक जीवन में बहुत कुछ गुजरिगा तक है तो मैंने अनुफ के बार क्या होता है कि बच्चा बहुत अच्छा है पटने में बच्चा गर में अपने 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 अप बढ़ाये ख्लाइए ख्लैश हो गई और मैं यह निए कहा रहा हूं कि ऐसा होगा ठेके लेकिन प्रकरती है जिसका जीवन है जीवन में जो कुछ बढ़ा हमेशा लाइफ स्मूथ नहीं चलती है आज खुश है तो कलको उसकता है परिशानी भी घूसती है परिशानी आर्थी दोसकती है परिवार में किसी घनिष्ट में किसी सगे संबंधी में किसी का आना और जाना भी गारा होसता है कुछ होसकता है कि बहुत सारा दवाब हो समाजिक तौर पर परिवारिक तौर पर या आसपरोस के तौर पर तोर पर तोर पर जो हमारे मायन को डिस्टेक्ट करें दिमाग को बटका है लेकिन कुछ ऐसा होकता है कि अप्रमारे दिमाग को बटका है बटका है किसी का भी ना हुझता है मेरा दोस्त है अब मेरे सा बात नी करता है तो कोई नहीं उस समर बोला कि चलो ठीक है आप दो तीन महीने पढ़ाई कर लें एक्जाम दे लें दोस्ती सब यहीं रहेगी कोई कहीं जाने वाला है अगर किसी मैंने मैं इसा क्यूं बोल रहा हूं कि मेरे साथ ऐसा हो कि पिछले आठ साल के बैच्चों में तीन बार ऐसा कि बच्चे का एक्जाम है मार्च में ठखे हैं और व22 फरवरी की लास्ध मी जनवरी फरवरी नों जो है और तीन बार होआ है आप और है वह साल में नहीं नहीं पहर कुछ बर्क्री कखारता कुश्तित वह क्या करें तो उस वक्त की बात कर ऑने घ्nen श्च्छ को की बात कर में किसे का नहीं लेना चाहता है लेकिन क्या वेट वीटर हुआ कि मेरे साथ myself अजाम है मार्च में और उसनों बच्छा त्यारी में थक्त और मंधत smackत के साथ ऐसने के परबरी में या जनवरी में उसके फाइद एक दो बच्चों के साथ तो कि उनके परिवार में कमाने वाला सिर्फ पिता था बई चलो एक मैं यह नी कहता कि किसी कमी कोई पूरी कर देगा थे लेकिन इस त्रिम बच्चा समल जाता है कि घर में और बड़े हैं पिता नहीं पिता के बाद बड़े बाई हैं समाल लेंगे बड़े बाई हैं परिवार कोई बी इस समाल लेगा परिवार को आठी गरूप से ही समाल लेगा ठीक है इसा कुछ उब अधर है तो फिर भी बच्चा तो बहुत समझ जाता है ऐसा भी हुआ बच्चे के साथ में कि मलग कमाने वाला घर में घर को चलाने वाला से पिता ही थ हमें पहले ह हुआ हे नहीं पता कि हमारे रहे कर कुनने हो जाओ, एमोशनलेस हो जाओ, नहीं हो सकते, कोई नहीं हो सकते, लेकिन मैं सिर्फ यह कहा था हूँ कि उस समय के लिए जब भी आपके लाइफ में ऐसा कुछ बने अभिगड़े, ज्यादा खुछ नहीं होना है, और दुख के प्रवाब में नहीं होना है, ठाके, हो स किसी के इस तरह चले जाना, जीवन की सबसे बड़ी यहानी है, ठाके, तो मैं सबसे बड़े उदारों की बात कर रहा हूं, और बहुत कुछ ऐसा होता है, होगा, जीवन में, कि जो हमारे दिमाग को, हमारे मन को दुखी करने की, या जो हमें परिशान करने की कोशिश करेग ठाके, और उससे आप जो भी व्यक्ति के साथ ऐसा कुछ गलत हुआ है, वह वापस लोटने वाला नहीं है, वहां कुछ बदलने वाला नहीं है, बस बदलेगा यह, कि हमारे का नुक्सान होता है, भरभाई नहीं कर पाएंगे, तो यह जो मैं कहा रहा हूं कि समाज जीवन क संतुलितर करकर खना है, और अपने आपको उस सामाजिक जीवन में बैलेंस करकर खना है, ठाके, इमोशन को थोड़ा सा कंट्रोल करने करनी है, कि अगर कुछ बहुत कुछ बुरा हो रहा है, तो चलो ठीक है, प्रकृति है, इश्वर है, जिसने जो बनाया है, वो चलता रह पर बटा बात करते हैं, किस चीज़ की तीसरी चीज बटा, अपने स्वास्त का बड़ा ध्यानक्षना है, सबसे जरूरी है समय अपने स्वास्त का ध्यानक्षना, ठाके, मोसम बदल रहे हैं जल्दी जल्दी ठाके, अब कुछ दूनों पहले सदी थी अब गर्मी हैं, और एक दूदी में ऐसा सुनने मा रहा है, कि सदी बड़े, ठाके, और हम उस भाफ में रहते हैं समय बहीं, कि टोपी पहन ली तो बाल खराब हो जाएंगे, पुछो टोपी क्यूं नहीं पहनी है, बाल खराब हो जाएंगे, कंगे करने में फिर दिखत होगी, बाल नीचे समय बखते हैं तो स्वास से खिलवार नीचे करने हैं, जो मोसम बदलता है कि तो जो मोसम बदलता है, तो उसी समय समय तो इसी फिवर बखार होना यह जो आज़िए वेटा गारन्टी है, अगर किसी बच्चे को दो दिन धुदा धंका बखार रह गया तो उसकी पुछली द जिन न ज्यारिक कवाल झाजएगी. दिमाग बुखार में तो जिन गफाधा हिए में आसम्सी पूखा ने चोटे वने ब्मारिय में उसली पुरा आसमाटी आउचया देखे लिए आओ बुखार नारा है जुखाम ही रह गया चोड़ो बुखार तो बट बड़ी बात रहे है तो पिछले एक दिर महीने की चीजिए है जो जितना हम बैलेंस ली पड़ रहे थे वो छी हिल जाएंगी पक्का है तो स्वास के साथ खिलवाद नी करना है पहली बात तो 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 एक तो तो बहुत तो उमर का जो प्रवाव है जो बाहर है इसको संतुलित करना है दूसरा जीवन है उसको थ्लड़ा बैलन्स करना है और तीसरा हमने बात की भई ठाक है इसकी एक जो चीज अगर आपके कंट्रोल में रहे तो पिटा अपनी जो प्रेंटेशन के लिए हम आ खरती द्नयां धापचाह और प्रश्थित खिशत चीजे अनलड़ए उसमें चाय द्शुली तब पेंटेशनन संट्र के बहुंत है वही जो दूद है वही जो च्यंपती एयवह carried व्या एंडबा याह किस तरह किस तरह प्रसेंट की जा रही है एक को मिले दोसु अर्कोह मि करा हम आंसर बाहिए नॉलिजह बात का बषख गए पर सांवर में अनैंने बाइस हो आठीthree हो बात के नोशमार को अनु Clay एस awakening के लिकंझा लेकिन उस आंशर को कैसे लिएक करेगा यह माइन वानी से बात के आपको number के में रहेंगे पर दो सब भी रहें ना आइसरी लिकंगे जो तुमा इस अलकु पर करनेका पलेसे इस अंधे वाले से बता है ना वाई टाव हो किताबी तुम्म से बढ़िए लेकिन number इस भी त help Mozart ुम इसके लिए में जो एक काम अगर आप करने का अग्परस नहीं हो तो अपने राइटिंग को बहुत सुन्दर कर लें ठीक है जैसे इसका आपने काना कुछ चीज हमारे कंट्रोल में नहीं होगी इसका मेरे पास वक्त नहीं है ठीक है बहुत अचिया नमटर इसको कर तो अगर आप में है चम्ता अगर आप में ना कैपसेटी तो करो तो राइटिंग और प्रिंट्पेश्ण परिंट्रिंटर का अपने आपने अगश्ण को रिपेजेंट कर रहे हैं हमारे लिखने की भाषग ने की भाष्गा मतलब क्या एक पर बच्चा लिख रहा है सिंपल सी बात है एक बच्चा जो है लिख रहा है आम सब्दों में है ना कि भारत में लोक्तांत्री बात में रजवाणों का विल्या कैसे हुआ बच आए जाओ टीडिया अंसर है ठीक यह ना डुसरा लिखता है कि भार्त में लोक्ता Olympics का विल्या कराने में भारत के पहले ग्रहमंथ शाब्ला शाफ पूर्वक रही हुआँगा बाद着ाव में Пос清च ल्यावाणों की रहिड़त है सब्धानी पूर्वग बड़े सहस्ता से सभी रजवालों का लोगतान्तिक भार्त में विलेकर रहा है आंसर तो हुआ है प्रस्पुतिकरन के बात करें हमारी भाषा है ना बाष्ट शायली कैसी है हम कैसे अपने आंसर को रिप्रेस्ट कर रहे है वह अची है एक जो पांच व बहुत तरह पढ़ चुक हैं क्लासस श्कूल लग भग अभी कुछ दूर्हों बंद जाएंगे था श्कूल आपके बंद हो जाएगा अब आपके पास पढ़ने के अगर आपके इस्टूट जा रहे है तो बचेगा और दूसरा आपके पास घर बचेगा था पढ़ने के लि और पांसिंग तोमर देख लिए मेरकासिन देख लिए और बलो सुबेसे तो मुझे अब तो बही जो है ना सीबेसी का जब रेल्टर आउंस अब लिखा रगा बड़े अक्षोरों में वहलाने वेक्ती ने बच्चे ने जो है सीबेसी टॉप किया अब तो वहाला जोश आगे अगली सुबैसे शुबा पढ़ना अगली सुबैसे आम तक मंमी भोले खाना खाले नहीं ममी तो चार चांट पूरे बुराद काने तभी खाना काओंगा खांग गाना खांगी एंबवले जो है पड़ा है ना तो ले नहीं अब एग्जाम के बाद इसा वाला वाला के लिए जोश में और गुब बागत बारा तेरा चोदा गंटे खूब पढ़ लिए ना और लगा उसी दिन है ना यूपेसी वाला जाएंगी बिटा क्लेक्टर की जॉब ले ले ऐसा वाला लगे ना तोड़ा जोश अगे इतना थे शाम को कुछ खाया है ना सुए और उसके अगली दिन की सुभा जो है ठाक है ना कोई बात नहीं है भी थोड़ो ताइम बहुत है इतना पढ़के क्या करना है ना किताब खोली किताब खोली और किताब में विस्तर नजरा रहा है ठंसा में सुना रहा है मों समय कंबल ताना सो गए उठे चार गंटे पर 10-15 मिंट बोला ममी बोला पढ़ ले तो चलो फड़ी लेता हूं अब फर कोई उठाई अपना गोग उठाई पर खाने खाने के लिए 2-4 गंटे पर शाम तक हो गई ठाक है शाम हो गई और शाम को तर फर 10-15 मिंट पढ़ लिए यानि कभी तो बिल्कुल हरा बरा ठाक है dapat खेः अपनी पढ़िए कितनी देएख की एह है कितने देघ्र आप समझ कर फड़ा जो पढ़ आ पढ़ सकते हैं 30- 14 मिनट कि यहेए 2-4 गंटे कि यहेए आपको अपका हैविचे बें पता तो अपनी रिगूलेटी करू पढोए की तो चेया अप् Una hat गन पढ़ में बहुत ज़्यादा पढ़ने की किसी को जरूत नहीं है, लेकिन जितना पढ़ो, रेगुलेटी बना के रखो, ठीटा, रेगुलेटी पढ़ने में भी इसी में एक और चीज़ एड़ कर लो, ठीटा, क्या, लिखने की, सिर्फ पढ़ो, ठीटे रहे किताब पढ़े जारे हैं, और बड़क बने गए ना, विद्वान, लेकिन लिखने ही पढ़ो, टुसलemi अ कि दिमाग में कम घ्षिस लिखना है में और गया कुपने गया आपको अनि घ्रभ की इस बातों कोही मतलब नहीं, जर्फका पढ़े सम्हें, होते महाँ हैं खेएं अब पढ़ते बागे हैं, किताबे 2 त तीन बार खूब छान मारी किताब में 4 उस वकोई पुछीले बच्चे से ना कि बता हो तुमारे किताब के में कौन सी लाइन कौन से रंग से रंग से रंग से रंग से छपी थी चुथी लाइन पजाओ वहा पर हरे रंग से एक बीच में important point डाला है किताब के page की आखरी बिंदू-मसी नीचे 스मा来 चार क्लर का गल इस लोग में पाक संदिया कि एक से किताब टक ही जब तक हम अंसर सुट में लिखेंगे नहीं है पड़ बहुत लिखेंगे लिखेंगे नहीं है तो रेगुलेट्टी क्या है दोनों चीजों में अंसर राइटिंग में और पढ़ने में भी थेके हमारे दिमाग में हो उसको कोपी पाएं और इस तरह उतार पाएं कि जो हम कह पढ़ने वाले को हमारी कोपी पढ़े उसे वही बात समय में आए ठीक है तो एक बटा इस चीजे बहुत ज़रूरी है यह वाला नहीं करना है कि एक दिन तो पढ़े लिकल कई गंटे और किस दिन मिंट भी नहीं पढ़े है ना वह काम नहीं करना है तो रेगुलेट्टी द एक कोष्म पोश्म पेपर की भर्मां रहे है आप गुपल पे चलेजाओ ठक है आपको प्रैक्टिस सेट्स और कोष्म पेपर commenceब मुल देंगे तो एक दिने कर पारहे है है नहीं दूसा बयत paid-rlo और दो दिन में क्र लोग दो दिन round attent 21 तक निक करना है था थाला था थाल्ट पेपर लेना है और उस पेपर को पूरा नहीं करना हटना नहीं है तो तीन गंटे पेपर आज कर लिया आज मेर करो अगले दिन मत करो दो दिन बाद फिर एक पेपर ठालिया तो रेगुलर्टी लिखने में वी चीए पढ़ने में भी और लिखने वी तो बड़े ये सारी जो जो मौ्टे तोर पर है या जो जो ज़रूरी है वो शुक्त अभी का जो हमारा टाइम है जो जोऑ फृमारा गोल्धन टायम थे इस समय जारा पीछे सांभाण किया क्या क्या ये मतलब नहीं आप कितना पड़े वो मतलब नहीं ये कितना जो रहा है आगर इन में से यह जो च जाने वाले दिन से पहले की बात करें आपसे लेकर और जिस दिन आपका पहला गीज़म है उस दिन की बात कर रहे है तो अभी इन बातों के आपको नखनाक मैं a counselor अपना जिस दिन the नम एक्जाम के लिए जा हूँ गर रह देढहा हूंगا उस दिन क्या करना है और क्या नहीं करना है चरिए इसमें दो चीज़ें एक तो भाई और क्यों क्यों एक्जामिय माट कर। सोच वालें इसमें क्यों सोच ले ? कोई आज उसमें नहीं saying? क्यों इसमें बजने यह जो अब आपहर? अभी किसो सोच लें तो बैसे वाला है इस उमर में ना है कि बटा बोलो जो है थंड और यह जगट पहले क्यों पहले ले हैं जो बढ़ी है क्या थंड लग जाएगी ऐसे लग जाएगी उम्र का आसर है विद्धा तो बिटा अभी जो हम जो बातचीत हुई जो डिस्कुर्श है इस तरह क्या करना है क्या करना है करना यह नहीं दू ठीक है और क्या नहीं करना है क्या करना है और क्या करना है ठीक है अभी तक ही बात करते हुए एक सामानी इसी बात है आप सोग पता होगा ठीक है लेकिन मेरा काम एक टीचर होने कि नहीं यह है है मेरी जिम्मेदारी है कि मा को सब चारण अबज़ कराऊं आपको सब सब करना है आपको पता होना क्या क्या आपको दो क्याँ दो मैं गटका ciao कर कहा है जो पर टीचर से गवर्मермeldet अग्जाम्नर यह गया पक्रणेट एक्जाम कीख रूपी चेक करें और क्या ना करें उस बात्चीत का उस डिस्क्रिशन का जो नतीजा है जो मुझे चीज सांग में आई कि वो एक बच्चे से क्या चाह रहे हैं और क्या नहीं चाह रहे हैं उनका नतीजा यह वाले पॉइंट्स है जो मैंने उनसे बात्चीत के बाद कंक्लून के वान करें जो मैंने थो करीब मैंने इसके लिए पचास तीचस से बात की कोई बोलेगे हैं सर्फ जो मेल टीचर से पूछ रिया हमारी मेडम से भी पूछते कि उनको क्या चीए कोपी में तो मैंने लग बग जो है सभी बात कियो गंटों मेरे खाल से केवल उनसे बात्चीत करें बहुत सिंपल सी बात करने हैं तो हैसा नहीं कि हाजी बताओ उन्हों बताया हम फोन टाटकर रग दें बैवार तो यह हैं कि मुंसे हाल चाल भी हो ठीक इसी हो तो कई गंटे मेरे बिटाया प्रिशल साल और उससे थोड़ा जाम लोगडाउन था तो समय जादा फरी था मैं भी लोगडाउन में तो अकसर चीज़त से इसी विशे बात होती थी तो टाइम का यूटलाइज़न हुआ हो और मुझे लगा कि जब उसको वहां सीखने को मिली रहा है तो यहां क्यों ना बाटे सभी के साथ एक दो चीज़े बटाएं कि आपर जो है डू डॉट्स में कुछ ऐसी चीज़े भी हैं जो जो आं स cowok आंनृश्व्त से लिटट नहीं है क्या ठीट गाचेouseजय के पर जो करना यह दिको इक जो आपको करना है वह जह कर आप ड़ी अप्रिक्शह वाले जिन के बात कर रहा हूं परिक्ष्वाले जिन की बात कर आह लह आपको जो करना भी क्या करना है कि सुबह सुबह एक तो पटा कि पिछली रात को आपको पूरी नींद लेनी है एक चीज़ आपको करनी है वो यह होता है पिटा है एक जो जादा excited बच्चे होते है जादा अच्छा अचीव करने मांक्स यह बहुत सारे scoring करनी है उनके साथ अक दो तक कि आपके जो सब्कषण होते है जो इकशने के दो भी था इसस का और विल जाएखार कि न कि पहुंचेंगे निए पूचेंगे पोचेंगे इस सुबह किने निकलना ए उनिफम्स तेयार करनी है इन्हे तो दो चीज अ होती तो यह ना रात बर बीदाता है अरा यह सा कुछ phenomena पुछ वार होगी उन्हें दूप अनुप कर लें एक तो इक जो काम कर जो दो जो दो दो तीन घंटे में आने वाली जो जुछ नबाई है तो जो दो तीन घंटे में आने वाली जुछ नबाई है पूरे तियारी को पूरे एक्जाम को चोपट कर देगी तो भी हो जो ऐसे लिए भाई कानने मालों में जो दूसरी चीज एंग से अलग है तो यह कि करना सुभह जाए ने जल्दबाजी हो ती है तो इसका बाद तो आपको बढ़ी गलत बात है अगर आपको पता है और आपको टाइम लगने वाले और एकजामें तीन में लगने वाले तो कुछ भी ऐसा महलब दिमांगे लेकिने चलना है करना क्या है कि शुवर बीड़ा पूरा नास्ता करने है थिके नाश्ता या खाना आप जो भी खाते हो जितने आपकी हैविट्टो टेगे नाश्ता या बोजन ठीवड़ा इसमें इसमें भी जो चीज बता क्या है ठीगे दो चीज़े होंगी या तो हम बिल्कुल निखाएंगे उसका होगा असर में बैठके न अगले तीन गंटे में असर होगा कि या तो हमें भागने की पड़ेगी भूक की वैसे के जल्दबजीब किसी तरह काम निप्टे और भूक जो है वो कई बदास्त नहीं होते कुछ मांश्रे भूक बाइखिकर बाइखकर यह साओधी अरब तो हैंगे वहाँ पर आपको आपको क्जाम सेंटर में बैटकर खाना वाना मिलेगा त्वू मलता लोगों को साओधी मेरूल है जब आपका एक्जाम का फॉर्म बढ़ा थाना एक्जाम में पूरा एक मैन्यो आता ह कि आपको एक्जाम करना होता है उसमें टिक करना होता है आपकी एक्जामेरिशन टेवल पर आपको सब चीजे मिलेंगी जो आपने टिक किये हैं एक्जाम पीस में जुड़ती है इसकी लेकिन आप खा सकते हैं आपके मर्जी तीन घंटे खाऊ है लिको ना तो हमारे अबारत में ऐसा हो ठीक है पाचला के वह खा रहे हैं छोले बटूरे ठीक है और इधर आंसे शिट पर छोले के खट बटूरे की इसमेल जा रही है है आप बहुत चुटी बाते हैं पर ये एक्जाम को बहुत बड़ा एफक्ट डालती है तो नाश्ता या खाना आप सुबह जो गर से निकल रहे हैं तो पूरा प्रोपर करना है ठीक है प्रोपर इतना इतना भी पेट नहीं बढ़ लेना कि जागा बैट कर सोए और इतना कम भी नि पर जो निकलने की जलती हो ऐसे निकलना है तो प्रवाद करना है तो प्रवाद करना है तो प्रवाद करते हैं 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 तो प्रवाद करते ह प्रिक्षा वाले दुन पढ़ना निया है सुनो,थ? मैं ऐसे क्यों कह रहा हुँ? परिक्षा वालि दिन नहीं पढ़ना कैसी स्ली बात бол Dop सुबह सात बजे छह बजे सोकर उठोगे आट बजे तक विसको उठोगे दस बजे आपको एग्जाम सेंटर पोचना है ठाकिए और आपका जो एक गंटे की दूरी पर होगा है ना वे सिंपलाण है कम सकम एक गंटा तो उस दिन ट्राफिक बहुत ज़ा रहता है वोट ग्जाम जाती बीड़ और हमारे तो इलाकों में से जाम लो जाता है तो उस दिन जाम बहुत रहता है तो उसकी मैं बजाओ बात करो निकल की तो इनकल पर बात क्या कि यह जो गलती है वो करती है भरुसा रखो के आपने पूरे साल जो पढ़ाया है वह इतना सेफिशेंट है काफी है अगर सुबह उठकर आपका मन है तो एक बार को यह बैसे ही सासरतोर पर कोई भायवंदु चूट गया हो आगे पीछे पेज में तो पढ़ने वाले भाव से नहीं पढ़ने आपको मैं साइकलोजिकल कह रहा हूं ठीक है कि जितने पर आप जिस चेप्ट को ठागा देखोगे आपको लगेगा आपने उसमें कुछ पढ़ाई नहीं ठीक है एक्जाम वाले तिन आप जितना भी इसको खोलो कि आपको आपको आपने पढ़ाई नहीं यह जो पढ़ हो प्रेंशियं मिलेगी जितना पहले पढ़ाऊ पढ़ाई पर डाउट होंगे डाउट कि अपने आपपर कि मैंने मुझे आता है कि नहीं आता है यह पढ़ाई की पढ़ा तो कोषिछ कर नहीं कि उस निया थो ना पढ़े पूरे साल पढ़ा है खूब दिन नाथ जोने देखने हैं अगर आपका बहुत ज़दा मान है कि एक बार देखने है चलते चलते एक निजर मारतजय जाने तल से एक निजर मारते जाने रे तकके टार, लिए मत ऑले खरने में उपए बेट गाल वह यह बुछ आती सब्सक्री आती बस जो टोपिक सब्सक्री में उपन बस पन्य प्लाटर को देख चलो एक लोग और इतना कर लो 10-15 मिंट में आरे गंटे में इससे ज्रादा कुछ करने की जोत नहीं है मैं यह से बतार हम ट्रया यह जो गूमते दिखा जिते हूं को नंबर चेकर लिए तुम लोग एक बच्छा जो मलब एक्जाम वाले दिन बुकुल लुद नि पढ़ा उसने पूररी आख पड़ा है ना वह उस पूरी आख चाल के पड़ाया इस नंबर आई है कि उस दिन एह कुछ नी पढ़ांगे और लास्ट टाम में शो को कि मैं ये भी मिल जाये को उचे हो तुमिल ज करना है, इक्जाम वाले दिन की बात करना है, हो तक है मैं देखता मैं नगी कि आपका एक्जाम है, एक्जाम के एक्जाम के रास्ते में बहुत सारी सीटि आए nécessaireald कि छाग आढ़ा रहा होगा ऐसे घंद न लगा रहा होगा ना कई टेंटमेट लगा हो कि निताजी बाशन देरें को पहुंसरी चीज़ा थिए आना क्या नहीं करना है था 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 हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है में को हुआ है क्या नहीं करने कि अप्र आस्ते से अक्याम देनेगां थे चाहिं तो ऀफ वह रास्ते में क्या हो रहा है किरसंको सहल्क है कैमर किरसं अप्र को मर गया है कोई बहुत बुरी चीज हो रही है बहुत चीज हो रहे हैं उन्स पर धान देना बस यह सोच के चलो बैस सोच के चलो कि तुम्हें एक साधू हो एक सन्यासी हो और यह दुन्या स्रिष्टी एंसे चलती रहेगी है अपना एक्जाम देकर अब बैट वह काल नहीं है ना गुर् कोई सारे बिच्चे रहे हैं एक बच्ची पढ़ा रास्ते में उसे उठाया रास्ते में रख दिया क्यों किसी का पैर लग जाएगा किसी के चोट लग जाएगी बुरा हो जाएगा है और वह बच्चा जोए सबसे देर से स्कूल पोंचा वह गुर्कुल पोंचा तक है किसी को चोटन लग जाए उसे पत्रडा के साइड मे रखा तो प्ता वह गुर्कुल वाला काल लेंगे न है यह सिबेसी बूर्ट एग्जाम है और वहां समाज की भलाई करते हुए नहीं चलना है रास्ते में तो ना तो किसी चीछ से प्रभावित होना है कुछ अच्छा हो छुफाग्य और कुज़ोक नहीं चलत दो कि थोटी ए्टली ना ईंजब ठाश्य मन्के होते हैं थोटी इना कौम तो कुछ देखकर बहुत जदा दुख्यों आते नि वो पर रहा है कंग बिसक्षाई आलनना पर बstyक मांग रहा है मन है ना वेचारा उधर भावग हो गया लेकिन अधर बारत के बारत की राष्टे निमान की चौनती का बंड कीजिए एक्जाम में रहे हैं भारत में गरीबी और भुखमरी बारत की सबसे बड़ी चौनती है तो वैसा समझे रहे हैं क्यों करो में रास्ते कि इतना ओपर ध्य रहते हुए रहते हुए जो दरिद्र हैं बेचारे हैं आसा हाएं उनकी मद करो खूब करो वो सब ठीक है लेकिन गुर्कुल टाइम से पोँचो ठीक है वो जरूरी है यह दो तिंची ने बड़की है कि जो एक्जाम सेंटर पोँचने से पहले किया कुछ और प्ड़का है अपने को जो है करना और नहीं करना एक बात को कि इसमें करने वारी चीजों बर और समय पे दिने का मतलब यह नहीं है कि अगर आपको पता है कि आपका घर से ना सेंटर की दूर यह गंटे की है तो 7.5 तो ले चलो चू कही रहा हूं कि हमें लगता है कि हम गया एक दिन जाने में लगता है नो बजे निगल जाएंगे एक इंटे माराम से पोंच जाएंगे और इंट्र में एंट्री हो जाएंगे ऐसा वाला मैंने फिर से काव पेटा इजाम वाले दिन जो ट्रैफिक है वो डबल हो जाता है पैदल पिजाओ तो समय लगे का ना पड़ाने उसना समय टो लेकर श चलो अपने गघर से इतना टे आंड चलो अपन मेर 12th बोर्ड का एक्जाम पहला एक्जाम इंगलिश का और सुभः उठेश वुकर रह न है और देखां वहए है वैदर कैसा है तो सुभिसमे बारिश हो रही थी दूर बारिश हो रही थी मैं आ प्रेट की आट की आख बारिश हो जाएगी बलपुर इस था तो बारिश हो ज यह सुनने पर कुछ हो जाए लेकिन वहां जनरली ने सुनने वारे हैं टाइम है एंट्री का ठीक है एंट्री टाइम पर आप पहुंच गया तो ठीक है नहीं पहुंचे तो अपना घर रहा हो तो उस दिन निकले पारिश थी भई दास्ते न देखा तो यहां पहुंचे टंकी पुरी पाइंट गिली हुई थी शट पुरी पाइंट अपकरा था अड्मिकार था वो ना लेमिनेट था पैंथे दो तीन तो बस मोच गया तो लुकने वाला ने एक्जाम ते अपने घर से इतना टाइम लेकर चलो कर रास्ते में कुछ उच नीच भी हो रास्ते में रास्त पहुच ओ कि आप 15-20 पहले अटा पहुच जाएं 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 नौर्मली एंट बैट जाओ तो मन शान्त हो जाता है बैट क्या होता है जनरली के बच्चा जो है ना वह इस चांप पहुच पहुच निच नहीं हो अभी एक्जाम बढ़ चुकी है और जब बच्चा पहु इसे बच्चा साथ है तम्हें टनाम मिं इचेते हैं गहां आपीच नहीं पहुचआ हो जटासा बिच्चा क्यों तो जड़ासा होने लिट बच्चा है इससे बच्चना क्यो है कि मानसे तनाव नह से मिस मनब्स अपने मौध मस्ति में जाओ और अंकल आपने मशेम अर भाइ जाते हैं गो है आज पास नहीं है ना अज्पास से मेरा मतलब के सेंटर के गेट के आसपास रहते हैं लेकिन उसे जाथ तो दूर बन निकलता हो ओता है काई बार आप गया एक्जाम सेंटर देने पढ़ आपका यासर बही ना कुतुमेना के पास पोल आप इस ताइम है ना अवी टैम है च्छो कुतुमेनारी गूमाते हैं तो पहली बार आ आ यह थे देखिया कि कैसा है कुतुमेना तो इसाम में पास पास बहुत सारी इसलम है ज्यजण ज्धिभel इसलम है श्यवार और वहां होता काया के जो एक्जां होता है एक्जंस क्यों लॉत लेने वार आक्षण बूट ने वाले लूट रहने वाले अचीनाइन जवं पैसे उनकी बहुत उस समय बढ़ी आप इंकम चल रही हो थी क्यों बच्चे पुछ जाते हैं जल्दी पॉह जाते हैं और निकल पढ़ते हैं इदर फ्लाइवर देखकर आएं कैसा वाला है तर देखकर आएं इदर से सब्वे देखकर रहें कैसा अंधर से लगता है और वहां उनको कोई गुरेज ने साथ में कि या ब्लेड मार दे उनको कोई प्रैक्टिस दने लिए की चाक कु मार दे ना है या मार पिट कर लेना कि नवां पर ना ने को बड़ी बात नहीं है तो ऐसे बहुत स्रे गेंजाम वाले दिन होट आ इल्थे गई थे एग्जाम संट के बा तो आपको समस्या होंगी किसी भी तरह की ऊसकते हैं यह आम समस्य में अपने हां की बात कर रहा हूं होती है चिनल एक्टीवी मार्पीट कर ली जगए थे एक्जाम देने पचला पीस आरे बैठे हुए यह क्या कर लोगे आप वहां का जो यह चेत्र नहीं है रहा है क्या कर ल यह है जनल सी ना सुनने मजाक लगती हो लिए यह रेल्टी है अपने यहां के सेंटर पढ़ते हैं भी आसपा जनी घनी बस्तियों वाले आके हैं महां होता है कुछ और नहीं होता तो महां के जो दो चाथ दमंग होते हैं वह खड़े रहते हैं आट दिखाते वह और हाता प होगी यह सारी बात गों को करते हैं अलग अब आते हैं अ बनी अनुषेटा में मिल गई है एक्जाम में आंसव शुट मिल चुकी है और अनृषीटकों में लिखते हैं ठाक है तो है आप आड इसमें पाट एक जो चीज है जो में करनी है वह क्या कि सबसे पहले जब भी प्रश्ण पत्र होता किसी वेस हो जाए लेकिन प्रोस्टिजर यह है 15 मिंट आपके पास अपनी आश्ष्ट को तसलिश से भरने के लिए है ना और अगले 15 मिंट आपके पास कोश्ण पर को पढ़ने के लिए पेपर का टाइम साड़े 10 से स्टार्ट होगा डेड़ तक चलेगा तो क्या करने में प्रश्ण पत्र है जो प्रश्ण पत्र है अगल था इस नहीं पढ़ना है तक है हां को श्चन पर दान से पर पता जला मैंने देंगे में वो पूरा एक गंटा पर यह पढ़ते रह गया कोश्ण पर पढ़ते रह गया और जब आख ली तो पला यह गंटा भीट गया आप आपके तो क्या करना आज प्ड़ा को पर में अगल लेकर कोई नहीं चीज नहीं है आप रीबोट देच चुके हैं आप मुक्टतर ते देच देच उससे कुछ अलग बहुत जाता नहीं होंगा सवाल तो अलग होंगे भी जायर सी बात है लेकिन पेपर का जो मोडूल है पेपर प्पर जो फोर्मेट है उससे जाता एकर पुरा पेपर थिकले हैं किसी सवाल आए विश वाल कई कि क्या कि मने पुझा पूरा ही पर लिगा थैक है लिए नही अपनी जो है योजना पना ले कि यूजद रचान के चखर को ना इस दो पहली एया जना नहीं कि तर के अटवा लाकु थे तुश्द चानिन.' मतलब जो categorized कहीं paper में लिखा नहीं है आपने खुद गिया paper को देखने के बाद क्या उस category में पहली टाइप के जो category होगी है ना वह ऐसे सवाल होंगे कि जिनको आप देखती आंसर लिखेंगे पहली category कुछ सवाल हैं से जिनके आपको देखती आंसर पता होंगे आप फड़ा से आप उसका आंसर लिख सकते हैं बहुत बढ़िया करके लिख सकते हैं पहली category दूसरी category होगी कि आंसर आता तो है लेकिन वह इतना अच्छा नहीं अभी थोड़ा समय कुछ doubts से हैं कुछ confusions से हैं दूसरी category सवालों की हो गई तीसरी category कि अल्ला ये भी था कोई पड़ाई नहीं है कभी बुक में कभी स्लेपस में कभी चीज देखी नहीं कि नहीं सीज आ गई है तो दूसरा वाला जो तीसरी category जिन सवालों को उत्तरा बहुत परफेक्टली देंगे बहुत बढ़ बढ़ बढ़े तर इस दिंगे दूसरी category कि जिन में सुप्टी प पता भी है और नहीं भी पता है तरहें लिख देंगा अंसर ऐसी वाली तीसरी category कि या तो कहीं से देखने को मिल जा है या कोई टीचरी आगए यह क्या चीज है यह बाला है एसी वाली तो पटा योजन अब बना लिए निया कि मेरे कौन को सवाल ऐसी करिगरी में हैं फर्स् पिकता है तो प्रात्मिक्ता वाली सवाल पिटें पनके जिन बहुत को सिंपल सिपाते हैं एक बड़ा सिंपल स्तरीका है कि जिन जिस पृष्ण का उत्तर आप सबसे बैतरी नितर्ग से लिख सकते हैं ना जिस सवाल पूरे पर देखो कौन सा सवाल है कि जिसका जो है उत्त कि इसने भी गलतियां निकाल लें कि मिलें तो मीं रोट मेरे छे नबर देने यह भाड़ेंगे आज को स्वाल हैं उपने लिए ऊदेदेगों ए जिनके आंसर आपको बहुत बहुत रिन तर्म पता है उनने पर बहुत अमने मेरी कर और स Emma's को सब्सक्राइब कि जो 10 sean ऐए ऐसा हो सकता है वाला अनुमान वाले जो उततर अरहीं आ करने अने ठीज मतरी इसेS इसे क्या होते हैं इस्से होगा क्या भंवत हिए अग्जामेनर को परिपर का पहरा उत्तर पढ़ने के बाद अनुमान लगा देते हैं कि बच्ची याफी सवल है कैसे कहोंगी डोकिके कि विधिसीफिवी आँसरीट का पहला उततर पढ़ता है को पहला उत्तर हर्डा पढ़ता है और विधिके बत फ OF ज्रू कर्ण खेले पता है जीम। यह जो बच्चे वह बड़ा विलक्षन बुद्धी वाला है तो एक सवाल उर पड़ेगा खोशच करेगा कि चलो इसमें गलती कर दी हो दूर सवाल पड़ ले अब वहां भी उस बच्चे ने कुछ उट्पड़ा उतर लिखावा है तीसरा पड़ लेगा तो उपरनी पड़े तो इसकी इतनी भई चंटा है चार में से रॉत दो चार में से एक चार में सुक्र देगा शुकर देहां यह वह तरो मलंब ऐसा नहीं बोल तो पहले वाला उत्तर कैसा था बोट बड़े लिखा था उसमें सारी चीज इसे फेक्टिबल हैं ठीक है और बाकी का उसमें वैसे लिखा होगा नंबर मिलने शुग आते हैं उसी तरह और पहले तुसी सवाल में देखा के यह तो अलगी दुनिया में गूम रहा है से बस पढ ठीक है यह करने वाली चीज है और इसमें क्या है जो करने वाली चीज में क्या उचित दूरी होनी चाहिए ठीक है किसके बीच में उचित दूरी आंसर की बीच में दूरी ठीक है बिटा आपकी जो बोट की आंसर में आपका दो नंबर का प्रिश्म भी है ना दो नंबर का अगर चार नमर का प्रिश्म भी आठ नमर का प्रिश्म भी है एक उत्तर लिखने के बाद दो लाइन खाली छोड़ू पूरी प्रोपत दिखाई दे यह प्रिश्म का उत्तर पूरा हो गया है अब हमने अगला वाला लिखा एक है है ना उस अंशन सेट के लिए आपने फीस ब रेको अक्सवाल, पर एक setting नम्म सब्सक्राइं जहां दो सब्सक्राइब करने यभ्या तो बीडगा है एक गयॆ दया हो झाल एधर है यग तो तो आपके तो आपके अशल खाल आई फिर नहीं मBayन刷 के देञा फिर जा है इक बाद भाद धानक कि की आंशन शुट जब चेक होती है एक्जाम अशन शुट की तो आँशन शुट के फ्रण उसके पास वह लिस्ट होती है ओडा लिटे में लिखे होके लिखें कोशिण नंबर और मार्क्स अब आलो कि एक्जाम ने कॉश्इन ने फोट चार पांच सव अब इसमें आत्या सवान रिश्क कर लिया रिपीर्स के लेगा नियुक्याक कर लिया रिपड़़भस बादो अपिन ही इसमें सब्क्राइब पुरिया आसो भाज में गुल कर लिए उसने जो कोपी पे ठीक मार कर जो नंबर दे दिया है वो चेंज नहीं करेगा क्योंकर उसने चेंज किया मेंस के वो खुद इंडिकेट कर रहा है जो है उनके थोड़ी इसको कि मैंने कोपी गलाच चेक ही तो उचित दूरी होना आंसस में बहुत जरूरी है ठीटा प्रोपर क्या है यूज करों प्रेश पूरा हा नअ एक उचें दूरी और जैए उत्तरों की नंबर इंग ड़्रा नंबर इंग बहुत घ्यांते कर दिया न यह अंसर की है क्यों होता कि बारें सेना कि हम लिख रहे है आंसर नंबर जो है चौदा का प्रिष्ण नंबर 14 नंबर का उत स्ञेस दो और 14 सवाल है वो क्या है महरेसा माराजी के पार में आपने क्या क्या गलति से आपको लखने ता 12 नमर कर दिया है सवाल नमर 14 आपके पारा क्या है आंसर है के नहीं है कट खतम ठीक करने नहीं बैठेगा कि हाँ बच्छे ने गलती से आ रहे तो सवाल दूसरा था और बच्छें गलती से नमबर गलत कर दिया है पूरा अंसर यागा मैं कूप की थे लिखा तो नम्बर बहुत ध्यांद से करनी है एक चीज हो एक बड़े चीज इसमें रहा आती है वह यह है आपको करनी चीज ने अब इक्जाम में बटा बोर्ड में बहुत जगा मना हो गया है एक ही पार पास का ब्लू क्या करो दो तैप पैन रखो गोट्र लिए रखो दो टैप के एक पैन रखो मोटो ऐसे बाला था है ना बोल्ट रखो जो भी लिखो लुटामड़ गाय रहे हैं वह जितने भी इन्वेशन अविश्कार वह वह समना बच्चों नी तो कि एंसानों तुकिय हैं तो उन्होंने ब्लेक पैन मना कर जो हमारे पास है और तरीका है जब एक हम नम्रिंग कर रहे हैं तो इसकी हैडिंग ऐसा की है पोइंट की हैडिंग है ठीक है आपके जो पॉंटस है उनको मोटे पैन से लिखो भुलू वाला मोटा पैन अलग दिखाई भी और इसको निश्काइब कर रहे हो अंसों की जो रैक कर दो पूरा अलग घैदी को पी कि आंसर लिखते सो मैं points कों सा है points की ज़े व्याख्या कोंसी है त्या यह करने की है नहीं करने वाली पाता हूं जाधा समय बने लेते हैं इसके बाद किसी को कुछ निजी सवाल हो किसी का इन सबसे अलग किसी के दिमा कुछ आता हो तो मुझे समय को देखते में करते हैं तो नहीं करना है जो चीजी नहीं करना है किकाओ आँड़ को तो दोराना नहीं कहा थиля तो खुपको दोराना नहीं है किसे भी आंसर को但是 को करना है तूहता है कि द्सक्राशा अंसर नहीं आ रहा है चुत्छा का अःसा है त्सक्राश किसका चुत्य vac ऑला नहीं आता हय हम näm Fish-blind नवश्द अध्यत रहा है तुभार कर दिया कि TW Kare नहीं के पास लेस्ट है अगर इंधा में सवाल नंबब एक पहले कोपी में चेक कर लिया है चेक करके उस नंबर सवाल के नंबर यह चड़ा देगा ऑवर्ड में पूरे आंसर शुट में एक नमबर सवाला को पहले आज चुका एक बार आप दो सोच लेहा हो शयार मन रहे हो क ग्जामिनर दोबारा एक नमर को चेक करेंगा उस पर चार नमर देगा चार में चार यह बहुत बड़ी गलत आप है तक है इसको लगता है कि बच्चा है बहुत होशयार बनने को शुच कर रहा है और जमार इसको होशयार निकालो तो एक्जामिनर को कोई बेकूफ नहीं बिद गया है तो जो चीज आपके दिवाग में आ रही है वो दिमाग में लाकर बुला चुके है ठाए तो पर रिपटेशन आंसर को दोराना नहीं है कोई फायदा नहीं है इससे बैटर होगा कि आपको जो उत्तर आते हैं उन्ही उत्तरों को बहुत बढ़ी एकिसम से और दोर interprets आया लिए प्ली चीज यह नहीं आयाँ दोर के उत्तर क्लो 팔च होता है तर्में कर वाता करनीबें काट नहीं करनी है कातण पीटी नहीं रुट्स में कि उसकि ब्रहों देर रहा है चब अम इस Васघ में आपके। के लोगते सिफ कुझी सपश्यों हाथ रह Champions about उसमें लिः ऌनसर लिखा deshalb कार दिया ना ओर ऐकसी और धर कठा उब केंटे हैं तो अगर किसी एक्जाम में कोई सवाल चार नंबर का है और उस सवाल में अगर एक बार पी कट लगाया न अपने एक वर्ड़ पर एक बार कट लगाया तो तीचर का जो है जामेना उनका जन्म से अधिकार बंजन देखा वो नंबर काटे चार नंबर पूरे निदेंगे अग इसी शब्द को ठीक है एक अदक्षर आगर पिछोगा है लिख दो पूरा प्रोपट काटो मत क्यों इसको इसको ट्क्ये तरह लो क्यों जब मैं एक्जाम में रहूं और कोपी चेक कर रहा हूं तुम जो उत्तर लिख रहा हूं मेरे दिमाग में पहले से भरा पड़ा है है और तुम एक्जाम में लिखना है कमल तुम्हें एक्जाम में लिखना है तुम्हें एक्जाम में लिखना है तुम्हें एक्जाम में लिखना है तुम्हें लिखना है तुम्हें लिखना है कमल लिखना है तुम्हें लिखना है तुम्हें लिखना है कमल लिखना है तुम्ह अग्जाम मारे ग Teil उसके फिर और गपे गछान घो तो हमारेगा तो सफ्क्षाचर मंखे अगर इन कहीं तो कुछिछ कर न गतिया है अगर हो जाती है तो काट तरिका्य एक एक है सभी काणने का निए को अकटका शेक अगर उस पर सिंपल सा डोलाइन जाए उसका मतलब आपने राइस काण रिखो उस आंसर को फिरसी पेस पर लिख वाल ये सभी को इसे तरिका है निए कर ढ़ला इस जम्सका मार्णा है काट को इंगए काटने में से पेपर पेट लिए लिए अंगरो बस आणसर दिखाई ही जाटीशे को क्या लिखाता और पीछे वाले जो तीन-चार पेज में वह भी शएद हो गए काटने के चिकर में है तर याद आये तो पिछाले तीन-चार आंसर भी उसमें तो काटने मतलब क्या आपने आंसर कर तो गया है पूरा आंसर काट हो दोबारा लिखो लिखो नहीं तो अगले पेज पर लिखो काट चार्ट वैसे नहीं करनी है कि कोपी पर जो है दब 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 बत इभर दिकने बेदी आने तो बां बट बहुत inross ​​ reduces नहीं है और रचाट नहीं करनी है त्सामें ठीक है। जो की और रचव करनी है यह सबस्पना पिर नहीं करनी है। दूसर् região काक किया तरही व कंदों कि अइंग स्ब्सक्राइब फिर नॉचण में है आपको आशेओ कार्णा ना करनी स्वाल आया के राम कॉन थे आप उत्तर लिख रहे हैं वो दसरत के बेटे थे स्रीता के पती थे लक्षमन के भाई थे अना वो पूछ रहे हैं वो स्वाल में पूछ रहे हैं कि अमेरिका ने जापन पर हमला क्यों किया क्योंकि शीतु चल रहा था आप आउतर हैं अब क्या तुक्की बात है शीतु चल रहा था पर उसमें घुमा घुमा करें आपको कोशिश करनी है कि तो बटा दो तीन चीज़ है अपनी वर्ड लिमिट पूरी हो और आंसर का जो पॉइंट है सिरह सरु इससे भी ज्यादा बु कभी-कभी मेरे दिर में खायाल आता है कि जैसे तुझको बना गया है मेरे लिए अगर आंसर नहीं पता है तो आपकी अपनी सामाने समझ उसके बारे में क्या है आपको उसके बारे में क्या लगता है तो आपको उसके बारे में क्या लगता है तो आपको उसका आंसर नहीं वो लिखो, एक्जामर को पर लागे, आपको अंसर नहीं आता तो उसमें नमबर दे देंगे, दो नमबर, चलो, बच्छे ने कोशिश तो की, वो उत्तर पर नहीं है, लेकि उत्तर के आसपास तो है, है ना, इतना समय में आता है, यह नहीं चलेगा, कि परला वो स्वाल तो जो उत्तर हो, तार्किक हो, आपके परिशन से समझे तो उनको गुमाना नहीं है, एक तो गुमाना नहीं है, बना गुमा-गुमा करने, सिधा आंसा दो ना, भई, उन्होंने पूछा, सिंपल स्वाल पूछा है, उसका सिधा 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 उत्तर दो, सब बवाशा में, स युतनी जयूत है, थो फ़ियो थक材 इसमाल करो आखनी हो तो जुतनी है अगर तुम दिइग्जामेनर को गुमा उत्तर लिखते समय है तो और तो पर नमब घुमाए का और अधर चुन दूनने पढ़े अगर चुन पो आंसर में उसके सवाल के गणना पढ़े तो कहीं और चल जाता हो CBC में, नहीं चलता है, बचना है से से, तो बढ़ा, दोराना ने काट चाट ने करनी है, गुमाना ने एक्जाम ने रखते हैं, और एक जो चीज नहीं करनी है, आपको लास्ट यहीं पर इसको खरम करते हैं, एक चीज आपको जो नहीं करनी है, अपने जो नहीं करना है, तीन गंटे के पेपर को दो गंटे में करने के बाद अपने आपको यह धाउसा मैसुस नहीं करना है, कि देखो तीन गंटे का पेपर था, और मैंने दो गंटे में कर दिया, आप आसपास तालियां बज रही हैं, और ऐसे, विजय ता आज का यही है, पेपर इसलाब से बना है कि बच्चा अगर तीन गंटे कुब लगकर लिखे तो उसका पेपर पूरा होगा और पूरे नमबर देन लाइक होगा ऐसी वाली बाहदुरी नहीं दिखानी है कि बहुत तीन गंटे पर दो गंटे में तो बड़ा यससी मैसुस कर रहे हैं बड़ा ह यह और चीज चुकर हमें लिखे नाव पेपर की अटेप्टेश्न और फिर पर्शन और कोषिश करनी हैं कोशिश यह करने कि कि हमारे कुशनपत्र में more उत्ने युद्ध्तर हो हूं तोगे एसे निंहीं करना हा है जाम था असी नंबर का और गजर आएं बोलो 60 नंबर करके आए है क्या टॉर साठ नंबर क punya टॉर पूरम आले नहीं अफिर सोली में थाएं फिर गंसे कितने में सबस्य नेगा राई और कितने मैं से 6 क्यों 6 में से साटी में शोटें शोटें उन सब कोई माइन नहीं माइन यह हैं तो यह जो कुछ चीजें हैं हम एक्जाम्स में करनी है और नहीं करनी है मेरे काम के वाद सुझाथ देना है एक ठीचर होने के ना ज़ाथ शुचाथ है और मुझे लगता था कि यह सब जरूरी उन चीजों से भी जाता है जो लगातार पढ़ रहे हैं दिन दाथ अगर मैं वह दो तो नमरी घुम है ठीड़ा तो आज के सेशन का इस समिनार का पूरा जो तार मुदार वो यह है। कि पूरे इस एक्जाम को लेका सर्फ एक्जाम नहीं बलकि बैटल के तोर पर लेनों है और हर तरह से तयार हो इस एके हैं की परिक्षाओं के लिए आपके ब अब तक के लिए जैहन, नमस्कार.